Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस वीडियो में लोग प्रतिशत को समझेंगे और प्रतिशत के कुछ इस तरह के सवाल को चुटकियों में सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका देखेंगे। तो दोस्तों, इसे अच्छा सीखने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो को अभी से एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग प्रतिशत का मतलब समझते हैं। तो दोस्तों, प्रतिशत का जब आप संधि विच्छेद करेंगे तो आपका यहाँ पर क्या निकल कर आ जाएगा, तो प्रति और प्लस शत निकल कर आएगा, ठीक है। यानी प्रति और शत को जोड़ेंगे तो प्रतिशत आएगा, और प्रतिशत को इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो percentage कहते हैं, ठीक है। और देखिए, इस प्रति का मतलब क्या होता है, तो प्रत्येक होता है, यानी एक होता है, ठीक है। और शत का मतलब क्या होता है, तो सौ होता है, ठीक है। यानी प्रतिशत का शाब्दिक अर्थ क्या हो गया, तो प्रत्येक सौ में एक, ठीक है। प्रतिशत का शाब्दिक अर्थ प्रत्येक सौ में एक होगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक प्रतिशत का मतलब क्या हो जाएगा, तो एक प्रतिशत का मतलब पता करने के लिए आपको क्या करना है, तो एक को ऊपर लिखना है और बाटा में इस प्रतिशत के जगह पर सौ लिख देना है, ठीक है। यानी देखिए, एक बटा सौ लिखने का मतलब क्या है, तो जो नीचे रहता है ना उसका वह टोटल होता है, ठीक है। और ऊपर आता है या इसका मतलब क्या है, यानी सौ में एक है, यानी टोटल सौ है और उसमें से एक, एक प्रतिशत का मतलब है, ठीक है। उसी तरह से अगर यहाँ पर बीस प्रतिशत लिखा रहे तो बीस प्रतिशत का मतलब क्या हो जाएगा, तो इस बीस को ऊपर लिखेंगे और इस प्रतिशत की जगह पर बटा में सौ लिख देंगे, ठीक है। यानी बीस प्रतिशत का मतलब क्या होगा, तो नीचे देखिए सौ है, यानी टोटल सौ है, उस सौ में कितना है, तो बीस है, यही है क्या बीस प्रतिशत का मतलब, ठीक है। तो दोस्तों, प्रतिशत का मतलब अच्छी तरह समझ गए होंगे। तो चलिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन है कि पाँच हज़ार का पाँच परसेंट का दस परसेंट क्या होगा, ठीक है। इसको सॉल्व करके आपको सही आंसर बताना है। तो देखिए दोस्तों, इसको सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, तो यहाँ पर रुपया है पाँच हज़ार, यहाँ पर पाँच हज़ार लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए का का जब भी इस तरह का मैथ में लिखा आएगा, का या इंग्लिश में ऑफ लिखा आएगा, तो उसके जगह पर आपको कौन सा साइन लगाना है, तो गुना का साइन लगाना है, ठीक है। यानी का का मतलब गुना होता है, ठीक है। उसके बाद इस पाँच के जगह पर पाँच लिख देंगे और इस प्रतिशत के जगह पर जब भी यहाँ पर प्रतिशत का साइन कैसा होता है, तो इस तरह का प्रतिशत होता है, ठीक है। और, और, और इस तरह का प्रतिशत का साइन आएगा तो उसके जगह पर क्या लिखेंगे, तो बटा में इस तरह से सौ लिखेंगे या एक बटा सौ लिखेंगे, ठीक है। इतना बात ध्यान रखिएगा। तो इस percentage के जगह पर क्या करेंगे, तो बटा लिखेंगे और बटा में इस तरह से सौ लिख देंगे। फिर यहाँ पर का है तो का के जगह पर गुना का साइन लगाएंगे और दस के जगह पर यहाँ पर दस लिखेंगे और इस प्रतिशत के जगह पर बटा में फिर से यहाँ पर सौ लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो भी यहाँ पर जीरो से जीरो कटने वाला है उसको कटा देंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर इस एक जीरो से यह एक जीरो कट जाएगा और यहाँ पर देख सकते हैं दो जीरो है तो दो जीरो से या दो जीरो आसानी से कट जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए नीचे एक जीरो है और ऊपर भी एक जीरो है तो इस एक जीरो से यह एक जीरो कट जाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या बच गया है, तो यहाँ पर क्या बच गया है, तो यहाँ पर देख सकते हैं पाँच बच गया है, यहाँ पर पाँच बच गया है और यहाँ पर एक बच गया है। तो इसको गुना कर देंगे, गुना कर दीजिए, पाँच में पाँच से गुना करेंगे पच्चीस और पच्चीस में एक से गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा पच्चीस और यही इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आप इस क्वेश्चन को अच्छी तरह समझ गए होंगे। तो चलिए एक क्वेश्चन आपको देते हैं, आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करके सही आंसर बताइएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए कि दो हज़ार रुपया, दो हज़ार रुपया का कहा जाए कि यहाँ पर बीस परसेंट, बीस परसेंट किसी को देना है, किसी व्यक्ति को देना है, तो आपको कितना रुपया देना होगा यह आपको बताना है, ठीक है। यानी इसी तरह से निकालना है। जैसे मान लीजिए पाँच हज़ार का पाँच परसेंट ही केवल निकालना रहता तो इतना तक ही काम करते हैं तो आपका निकल कर आ जाता। तो उसी तरह से दो हज़ार का बीस परसेंट कितना होगा आपको निकाल कर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे।